साथियो आज इस तेजी से बदलते विश्व में स्वामी विवेकरन जी दो संदेश हर युगा के जीवन का हिस्सा होने चाहिए ये दो संदेश है इंस्टिजूशन और इनोवेशन इंस्टिजूशन तब बनता है जब हम अपने विचार को विस्तार देते हैं टीम स्पिरिट से काम करते हैं आज हर युवा को चाहिए कि वो अपनी इंडिविजल सक्सेस को टीम सक्सेस के रुपे विस्तार दे यही टीम स्पिरिट टीम इंडिया के रुपे विक्सीद भारत को आगे ले जाएगा मेरे युवा साथियों आपको स्वामी विवेखानन जी एक और बात याद रख रही है इनोवेशन के लिए भी स्वामी विवेखानन जी कहते थे हर काम को तीन चरणों से गुजरना पड़ता है उपहास पीरोत और स्विक्रुति और अगर इनोवेशन को एक लाइन में परिवासित करना है तो वो यही है उदानर के लिए कुछ साल पहले देश में डिजिटल पेमेंट की शुरुआत होई थी तो कुछ लोगों ने इसका खूब मजा कुड़ाया था स्वच्च भारत अप्यान शुरू हुआ तो भी इन लोगों ने कहा कि यह सब भारत में चलने वाला नहीं है देश गरीबों के लिए बैंकों में जंदन खाते खुलवा रहा था योजना लेकर आया उसका भी मजा कुड़ाया कोवीड के समय हमारे वैज्ञानिक स्वदेशी वैक्सिन लेकर आये तो उसका भी उपहास किया गया कि ये काम भी करेगा या नहीं लेकिन आप देखिए आज भारत डिजिटल पेमेंट में वर्ल डिडर है आज जंदन खाते हमारी एकोनामी के एक बड़ी ताकत है वैक्सिन के खेत्र में भारत के उपलब्दी की दुनिया में चर्चा हो रही है इसलिए आप युवाओं के पास अगर कोई नया आइडिया है तो याद रखें कि आपका उपहास हो सकता है विरोध हो सकता है लेकिन अगर अपने आइडिया पर आपको यकीन है तो उस पर ठीके रहिए उस पर भरोसा मनाए रखिये आपकी सबलता मजाग बनाने वालों की सोच से कहीं बड़ी साबीत होगी